Study IQ Bank & SSE शुरुआत से सभलता तक और लोगों ने किया है In fact, initially उन्होंने सिर्फ 5,000 करोड के किये थे लेकिन 20,000 करोड और oversubscribe हो गए थे तो total 25,000 करोड रुपे उन्होंने raise करे हैं और इसमें जो लोग हैं उन्हें invest करना है 10 साल के लिए और 7.97% का उन्हें ब्याज मिलेगा 7.97% yearly coupon rate है ये तो ये आपको ध्यान रखना है आगे बढ़ते हैं एक company है Niva Bupa Health Insurance जिसका पुराना नाम है Max Bupa Health Insurance Company ये health insurance की company है इन्होंने अपना एक health insurance plan launch किया है जिसका नाम रखा है Reassured 2 इनका जो पुराना plan है उसका नाम था Reassured और नए वाले का नाम है version 2 नए वाले में फाइदा ये है कि जो premium भरना होता है आपको वो इसमें 30% तक कम है तो आप इसमें 5 लाख रुपे से 1 करोड रुपे तक का अपना health insurance करा सकते हैं और 18 से 65 साल के बीच उम्र अगर आपकी है तभी आप इस policy को ले सकते हैं तो इसका नाम है reassurance 2 ये एक तरह का ये individual है multi-individual या family floater हर तरह में available है family floater मतलब यह होता है कि पूरे परिवार का insurance उसी एक ही policy में हो जाता है तो ये दिहान रखिए तो ये सब तरह से available है इसका नाम है reassurance 2 और हमारा FDI कितना आया भारत में तो ये 9 महीने के अंदर यानि अप्रेल 2022 से December 2022 ठीक है अप्रेल से December 2022 जो कि इस financial year 23 के शुरू के 9 महीने थे उनमें FDI थोड़ा कम हुआ है कितना कम हुआ है 15% कम हुआ है compared to financial year 22 के शुरू के 9 महीने इसी period से अगर आप compare करें एक साल पहले के year on year तो 15% कम हुआ है तो कितना FDI आया ये data दिया है DPIIT ने DPIIT मतलब Department for Promotion of Industry and Internal Trade तो total FDI आया इंडिया में 36.75 billion dollar और अगर आप FDI के अंदर ये सब चीजे भी जोड़ दें यानि overall FDI एक तो होता है FDI और एक होता है overall FDI overall FDI में क्या क्या हम डाल देते हैं जैसे equity capital of unincorporated body reinvested earning and other capital तो ये था 55 billion dollar और April से December तो ये इसमें 8% की गिरावट देखने को मिली दोनों figure याद रख लिजिए अब ये इसका क्या मतलब है overall FDI और FDI overall FDI में क्या होता है जैसे मानलो किसी foreign company ने इंडिया में invest किया मानलो 1 billion dollar और ये 1 billion dollar अब हो गया 1.5 billion dollar यानि इस company को 500 million dollar का फाइदा हो गया अब ये 500 million dollar वो चाहे तो profit बनाके country से निकाल सकती है वापस लिजा सकती है या फिर ये 500 million dollar वो reinvest कर सकती है उसी company में या किसी और company में तो उसको बोलते है reinvest earning यानि जो foreign company ने profit कमाया या जो भी escalation हुआ valuation में वो अगर इंडिया में ही है तो फिर हम उसको बोलते है reinvested earning और वो भी इसमें calculate होता है तो obviously overall FDI जादा होता है compared to FDI तो दोनों मैंने आपको बता दिये अगर सिर्फ FDI है तो generally वो इसी के बारे में पूछ रहे है तो 36.75 billion क्योंकि ये नया FDI है ये वो है जो पूरा नया है और ये वो है जो नया भी है और इसमें वो जो बढ़ा है वो भी है right तो नया FDI जो आया वो है 36.75 billion dollar और ये 15% कम था compared to शुरू के 9 महिने of financial year 22 तो FDI अगर पूछें सबसे ज़्यादा कौन से सेक्टर में आया तो computer software and hardware manufacturing इसमें सबसे ज़्यादा आया computer software और hardware इसमें 8 billion dollar का FDI आया 8.07 billion dollar दूसरे नंबर पे आया service sector में service sector में क्या क्या आ आ जाता है service sector में outsourcing आ जाता है outsourcing जैसे IT, ITES BPO वगरा BFSI sector आ जाता है banking, financial sector financial services sector, banking sector तो इसमें आया services sector में आया 6.56 billion dollar services sector में hospitality business भी आयाता है hotels, restaurant ये सब भी आयाते है फिर है महराष्टरा महराष्टरा में सबसे ज़्यादा FDI आया अगर पूछें किस state में FDI सबसे ज़्यादा आया तो महराष्टरा में आया 10.76 billion dollar का जो FDI आया शुरू के 9 महिनों में वो महराष्टरा में आया दूसरे नंबर पे करनाटक था 8.77 billion dollar और तीसरे नंबर पे दिल्ली 6.11 billion dollar किस कंट्री से FDI सबसे ज़्यादा आया तो आंसर है सिंगापूर सिंगापूर जो है वो टॉप इन्वेस्टिंग कंट्री रहा टोटल 13.707 billion dollar का FDI सिंगापूर से आया अब बात करते हैं एक insurance company की अधित्य बिर्ला Sun Life Insurance इनोंने एक नया plan launch किया है और इस plan का नाम इरोंने क्या रखा है Unmall Suraqshakavach ठीक है क्योंकि ये direct आ सकता है कि Unmall Suraqshakavach किस company ने launch किया है इसमें detail में आपको नहीं जाना होता कि इसमें some assured कितना है इतना detail नहीं पूछते हैं हाँ अगर LIC का plan है कोई या State Bank of India का है तो उसमें पूछ सकते हैं थोड़ा सा detail बट private company के insurance plan वगारा में कुछ इतना पूछते नहीं तो basically life insurance plan है ये इसमें अगर आपकी age जो है 25 से 25 के बीच है तो आप अपना life insurance करवा सकते हैं इसका नाम है अमरित इसका नाम है Unmall Suraqshakavach और एक अमरित कलश है ये deposit scheme है ये सब के लिए है senior citizen के लिए भी है और normal सब के लिए है बाकी senior citizens जो है उनको ज़्यादा ब्याज मिलेगा इसमें अगर आप अपना पैसा State Bank of India में रखवाते हो 400 दिनों के लिए तो इसमें जो पैसा है आपको FD में Fixed Deposit में 400 दिनों तक रखवाना है ठीक है और आपको अगर senior citizen है तो आपको मिलेगा साड़े 7 से ज्यादा 7.6% interest और अगर आप normal कोई भी Indian है तो आपको मिलेगा 7.1% यानि senior citizen को 0.5% ब्याज ज्यादा मिलेगा इतना ही नहीं अगर आप SBI के staff है या pensioner है तो आपको extra 1% मिलेगा SBI staff या pensioner है तो आपको 1% ब्याज ज्यादा मिलेगा इसका नाम है अमरित कलश और ये fixed deposit scheme State Bank of India ने शुरू करी है 400 दिनों के लिए पैसा आपको deposit कराना है अब बात करते हैं SEBI की तो SEBI जो है उसने एक चीज करी है एक language होती है जिसे बोलते है XBRL ये मैं सिर्फ आपको इसलिए पढ़ा रहा हूँ क्योंकि इसकी full form exam में आ सकती है basically क्या है वो company जो IPO करना चाहती है उसके लिए आप जानते है जब वो company IPO करती है तो एक red herring prospectus होता है जो company issue करती है जिसमें उसकी सारी information होती है उसका revenue उसकी किस person की कितनी उसमें हिस्सेदारी है ये सब पढ़के red herring prospectus को पढ़के जो है investor एक informed decision ले सकते है कि उन्हें उस company में invest करना है कि नहीं इसके अलाबा और भी document वगारा जो है वो file होते है IPO से related तो अब ये कहा है सेबी ने कि वो XBRL format में उसको file कर सकते है XBRL क्या होता है extensible business reporting language ये एक तरह की language है जो electronic communication में use होती है और इसमें ये मतलब पूरे world में use होती है language business के लिए ये जो language है business और financial data ट्रांसफर करने के लिए होती है अगर आपको किसी company का business data या financial data electronically transfer करना है तो आप इस language में कर सकते है XBRL तो इसे काफी पाइदा होता है आप इसे analysis कर सकते है data का business information को communicate कर सकते है तो सेबी ने ये कहा है सेबी ने introduce करा है अभी अभी कि अगर आप IPO करना चाहते है initial public offering करना चाहते है share market में अपने आपको list करना चाहते है तो आप अपने paper file करना चाहते है तो XBRL format में कर सकते है कौन सी company है जिसने insurance mall launch किया है जिसमें बहुत सारे insurance product एक ही जगा पे आपको मिल जाएंगे तो ये बजाज finance ने करा है बजाज finance ने insurance mall launch किया है इसमें बजाज ने partnership करी है दूसरे insurance company के साथ भी आपको यहाँ पे बहुत सारे जो product है जैसे आपको policy बजार पे मिलते है न बहुत सारे product एक ही जगा पे मिल जाते है फिर आपको जो पसंद आप खरिद सकते है वैसे ही जो है आप यहाँ पे भी बजाज का insurance mall है इसमें भी आप ना सिर्फ बजाज बलकि दूसरी कंपनियों के भी product आप यहाँ पे खरिद सकते है तो यह portal है इसका नाम है insurance mall in fact अभी मैंने खोल के देखा था insurance mall की website तो उस पर SBI के product भी लिस्ट किये हुए अब बात करते हैं सेबी, सेबी ने एक guideline निकाली है वैसे तो बहुत लंबी और extensive guideline है लेकिन आपके level के लिए बस आपको यह याद रखना है यह जो guideline है सेबी के दुआरा यह credit rating agency को लेकर है कि जो हमारे भारत में credit rating agency है तो उनको क्या करना चाहिए पहली बात तो यह याद रखिए credit rating agency जो होती है वो किसी company को एक rating देती है किसी company को rating देती है और इस में यह कहा गया है कि जो credit rating agency है उन्हें क्या करना है उन्हें अगर मानलो कोई company है जिसने तीन महीने तक लगातार non-submission of no-default statement यानि कहने का मतलब अगर कोई company है उसने अपना no-default statement तीन महीने तक submit नहीं किया तो उसको उसको आप INC का दरजा दे सकते हैं क्योंकि उसने NDS no-default statement को submit नहीं किया तो तीन महीने तक अगर नहीं किया तो आप उसे साथ दिन के अंदर अंदर मतब तीन महीने के बाद साथ दिन के अंदर अंदर आपको उसे INC का दरजा देना है INC क्या होता है Assure not cooperating Assure not cooperating एक और बात कहिए इसमें आप चाहें तो तीन महीने से पहले भी दे सकते हैं उसे INC का दरजा वो आपके उपर है लेकिन अगर तीन महीने बीट गए तो साथ दिन के अंदर अंदर आपको वो उसे INC डिकलेर करना पड़ेगा कि वो Assure not cooperating Is that clear? दूसरी बात एक और कहिए इसमें अगर कोई credit rating agency कोई committee बनाती है किसी company को rating देने के लिए तो इस committee में इस credit rating agency का managing director और CEO नहीं होना चाहिए ठीक है? जो बहुत ही senior person है director level के वो इस committee में नहीं होने चाहिए ये बात भी की गई है Rail-Tel Corporation जो है इसको contract मिला है State Bank of India की तरफ से Rail-Tel आप जानते हैं हमारे railways में जो telecom services प्रोवाइड करता है वो है Rail-Tel तो Rail-Tel को कितने रुपे का contract मिला है Rail-Tel को 253 करोड रुपे का 253.35 करोड का contract मिला है State Bank of India से State Bank of India के जो ATM है भारत में उसमें ये 4G connectivity प्रोवाइड करेगा 4G connectivity प्रोवाइड करेगा तो 4G LTE connectivity 15,000 से ज्यादा Off-Site ATM Off-Site ATM मतलब क्या होता है ATM दो तरह के होते हैं एक On-Site और एक Off-Site On-Site का मतलब होता है जो Bank के अंदर ही होता है ATM कई बार आप जाएंगे ATM में वो Bank के साथ में ही होता है या Bank के अंदर ही होता है उसे बोलते है On-Site और एक होता है Off-Site जो Stand-Alone होता है अकेला महाँ पे कोई Bank नहीं होता साथ जाज़े for example कोई अगर ATM किसी Mall में है या Petrol Pump के उपर है या Railway Station पे है तो वो Off-Site ATM है तो 15,000 Off-Site ATM SBI के उन पे 4G LTE connectivity देगा Railtel Corporation of India Is that understood? तो यह ध्यान रखना है आगे भड़ते हैं Bank of Maharashtra ने अपना एक private cloud infrastructure launch करा है जिसका नाम है महा बैंक नक्षत्र जहां भी आप ये word देखे ना महा आप समझ जाए कि Bank of Maharashtra की बात हो रही है तो Bank of Maharashtra ने आजकल cloud infrastructure बहुत जरूरी हो गया है पूरा digital banking है तो सारा data आपको readily available रखना पड़ता है कस्टमर को कभी भी चाहिए हो तो cloud infrastructure बहुत जरूरी है तो इनका जो cloud infrastructure है वो उसको इन्होंने नाम दिया है महा बैंक नक्षत्र और Kotak Mahindra Bank ने एक portal बनाया है जिसका नाम है Kotak Fin ये digital banking और value added services अपने clients को देने के लिए Kotak Fin इन्होंने बनाया है अब बात करते हैं Reserve Bank of India की Reserve Bank of India ने एक committee बनाई थी उस committee का काम क्या था तो भारत में एक company है जो insolvency and bankruptcy board of India के दौरा insolvency proceeding में चली गई तो वो जो company है S.R.E.I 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 में दो company है S.R.E.I Infrastructure Finance Limited और S.R.E.I Equipment Finance Limited तो ये दिवालिया हो गई थी company तो इसको run करने के लिए एक committee बनाई थी R.B.I. ने उसके जो भी promoter वगरा थे उनको हटा दिया था management से और R.B.I. ने committee बनाई थी ठीक है और इस committee में इस committee में तीन लोग थे अब तीन में से एक ने resignation दे दिया था तो उनको replace करा है तो उनको replace किया गया है भी तो कौन बने है वी रामा चंद्र वी रामा चंद्र जो है ये chief general manager है Kenra Bank के इनको इन तीन person के अंदर जगा मिली है तो ये बस याद रखिए और ये तीन लोग जो मिलके जो इनकी committee है वो SREI को चलाएंगी SREI का management अब इनके हाथ में है Reserve Bank of India ने अभी अभी authorized कर दिया है approval दे दिया है 32 existing payment aggregator को payment aggregator क्या होता है और payment gateway क्या होता है मानलो आपने आपने कोई website बनाई ठीक है आपने कोई website बनाई जिस पर आप कुछ बेचते हो मानलो आप बेचते हो दवाईयां आप medicine बेचते हो अब जो आपका customer है मानलेते हैं आपका customer जो है उसके पास HDFC का account है तो आपकी website का नाम है www.pharma.com customer आया उसने दवाई खरी दी obviously सारी तरह की दवाईयां आप online नहीं बेच सकते हैं कुछ दवाईयां है जिनके लिए आपको डॉक्टर के prescription अपलोड करवाने पड़ते हैं जिनको बोलते हैं schedule H दवाईया schedule H लेकिन हाँ मानलो over the counter product है मानलो किसी को हरलिक्स लेना है तो हरलिक्स लेने के लिए भी वो दवाई की दुकान पर जा सकता है या wix लेनी है stepsels लेनी है क्रीम लेनी है कोई shampoo लेना है यह सब भी मिलता है दवाई की दुकान पर तो pharma.com आपकी website है उसपे किसी person ने shopping करी अब shopping करी तो उसका account HDFC bank में है है ना तो आपको आपके आपकी जो website है उसपे HDFC bank का क्या होना चाहिए gateway होना चाहिए ना इसी तरह से आप कोई person है उसका account access bank में है तो आपके पास क्या होना चाहिए access bank का gateway payment gateway होना चाहिए payment gateway जो होता है वो payment करने के काम आता है online ठीक है लेकिन अब problem यह है आप पहले HDFC bank के पास जाओगे इनसे कहोगे मुझे आपका gateway चाहिए चलो जी लगवालो तभी तो HDFC वाला payment कर पाएगा आपकी website पे फिर आप access bank के पास जाओगे फिर आप ICAC के पास जाओगे आप बैंकों के चकरी लगाते रहोगे इससे अच्छा ये है अलग-अलग payment gateway के बजाए आप क्या करो एक payment aggregator के पास चले जाओ aggregator मतलब जो aggregate करता है इखटा करता है ठीक है जैसे for example आपने Amazon पे कोई चीज खरी दी तो एक window बनी हुई आ जाती है उसमें लिखा होता है कि भाई आप net banking करना चाहते हो UPI करना चाहते हो आप wallet से pay करना चाहते हो या आप credit card या debit card से तो aggregator के पास जो होते हैं हजारों gateway होते हैं इसलिए उसको aggregator बोलते हैं clear जैसे CC Avenue study IQ पे जो हमने लिया हुआ है वो CC Avenue के aggregator लिया हुआ है हमने पहले razor pay का भी हम use करते थे बागी pine labs का use कर सकते हो मंदब कोई company की कमी नहीं है जो आपको ठीक लगे aggregator वो ले लो तो इस पे क्या होगा मुझे अब सबसे अलग-अलग बात करने की ज़रूरत नहीं है मुझे अब यह ऐसा नहीं की पेटियम से जाके बात अलग करूँ phone पे से अलग करूँ Amazon पे से अलग करूँ aggregator मुझे सारे gateway एक ही उसमें दे देगा तो इसको बोलते हैं payment aggregator और payment aggregator offline भी होते हैं online भी होते हैं इसका क्या मतलब है यह जो मैंने आपको example दिया यह तो online का दिया लेकिन आपको मानलो point of sale machine आप big bazaar में गए big bazaar में आपने t-shirt खरी दी और वहाँ पे आपको उसकी payment करनी है तो वो offline हो गया वहाँ पे आपसे वो वही पूछेगा कि भाई कैसे payment करना चाहते हो वो आपके सामने machine रख देगा machine में QR code आ जाएगा यह हमापे card swipe करोगे या जो भी करोगे तो 32 हमारे ऐसे पहले से payment aggregator हैं जो exist करते हैं जो पुराने हैं 32 aggregator जो online नहीं थे अब उनको online payment aggregator के तोर पे काम करने की permission या approval in principle approval जो है वो RBI ने दे दिया है अब देखो RBI जब approval देता है न तो दो तरह का approval देता है एक होता है in principle approval in principle यह है कि हाँ अभी हम मान गए है आपको हमने हाँ कर दिये लेकिन अभी हम check करेंगे सारी चीज़ें कि आपकी company ठीक है नहीं है मतलब जो आपने कहा जैसे due diligence करेंगे हम audit करवाएंगे आपके account तो यह सब काम हम करेंगे यह सब काम हम करेंगे तो in principle authorization जो है इसका मतलब यह नहीं है कि आपको final authorization मिल गया final authorization जो आपको मिलेगा वो मिलेगा payment and settlement system act जो आया था 2007 इसके section 7 के तहत ठीके न तो वो उसके लिए पहले audit होगा तो system audit report आपको submit करनी होगी एक chartered accountant से बनवाके CA से बनवाके RBI को और RBI देखेगा हाँ ठीक है सारे कागस पूरे हैं वो है तो फिर वो आपको एक final approval दे देगा तो यह चीज़ ध्यान रखनी है और यह 32 कंपनिया कौन सी है यहाँ पे इनके नाम मैंने लिख दिये है इनको in principle approval मिला है यह आपको 32 नाम याद रखने की बिलकुल ज़रूत नहीं है लेकिन आप यह याद रखिए कि 32 जो पुराने payment aggregator थे अब वो online payment aggregator के तोर पे भी काम कर पाएंगे एक कंपनी है वकरांगी RBI ने इसको कहा था कि आप जो है white label ATM मत वो करो मतलब white label ATM operate करने की permission नहीं दी थी इसे लेकिन अब जो है इसको renew कर दिया है मतलब इसका जो authorization है तो अब यह white label ATM जो issue वो कर सकता है चला सकता है कब तक? 31 March 2024 तक चला सकता है तो वकरांगी जो है इनके भारत में 6283 white label ATM है white label ATM वो होते हैं जो एक non-bank company के होते हैं जैसे NBFC का अगर ATM है तो वो white label है क्योंकि यह non-bank company है तो यह ध्यान दखिए और white label ATM काफी help करते हैं लोगों की उन एरियाज में जहां पे bank के ATM नहीं होते तो वकरांगी को यह permission मिल गई है कि वो white label ATM को चला सकता है 31 March 2024 तक Reserve Bank of India ने जो FCRA होता है Foreign Contribution Regulation Act Related Transaction Code अपलाई कर दिया है NEFT और RTGS में अगर जो है पैसा भार से आ रहा है इसका क्या मतलब होता है मान लो भारत में कोई NGO है कोई non-government organization है इसे foreign country से पैसा मंगाना है तो इसको क्या करना पड़ता है State Bank of India Delhi SBI का एक Delhi में office है वहाँ पे FCRA account खोलना पड़ता है FCRA account मतलब Foreign Contribution Regulation Act account मान लो foreign country में कोई person है या कोई company है वो इस NGO को donate करना चाहती है मान लो Teach for India Teach for India एक बहुत जानी मानी NGO है तो ये foreign country का कोई person बहुत impress होता है और इसे कहता है ठीक है मैं आपको 25,000 dollar का donation करना चाहता हूँ करो कोई दिक्कत नहीं है लेकिन Teach for India को क्या करना पड़ेगा SBI Delhi में यहां लखिए SBI है ये सिर्फ इसी में FCR account खुल सकते हैं किसी और में नहीं SBI Delhi में आपको एक FCR account खुलना पड़ेगा इस account में ये पैसा आ जाएगा और वहां से फिर आप जो है जिस काम के लिए आपने पैसा लिया है उनसे वो बताना पड़ता है वहां पे और जिस काम के लिए आपने वो पैसा लिया है फिर आप में उसको खर्च कर सकते हैं उसका auditing होता है बकाइदा हर NGO को return वगरा फाइल करना होता है अब कहने का मतलब ये है कि जो पैसा आता है भारत में वो कैसे आता है एक तो है कि वह वो direct आ जाता है ठीक है ना direct आ गया तो यहाँ पे वही लिखा है कि जो FCR account है उसमें पैसा directly आ गया किसी foreign bank से है ना ये पैसा कैसे आता है swift के थूँ आता है ये पैसा जो है किसके थूँ आता है swift के थूँ आता है swift एक technology है उसके थूँ आता है intermediate bank हो सकता है मान लिजिए HDFC में आ गया और HDFC फिर NEFT या RTGS के थूँ इसमें FCRA में भेज़ देगा तो मैं repeat करता हूँ जो foreign contribution आते हैं भारत में donation वगारा आते हैं वो या तो FCRA account से सीधे receive हो जाते हैं या फिर Indian intermediary bank होते हैं बीच में जो NEFT या RTGS करते हैं अब Reserve Bank of India ने क्या कहा है Reserve Bank of India ने ये कहा है कि जब आप NEFT करो या RTGS करो तो फिर आपको काफी सारी चीजें हमें और बतानी पड़ेंगी ठीक है वो क्या-क्या बतानी पड़ेंगी तो वो मैं आपको दिखा देता हूँ और ये इंस्ट्रक्शन लागू हो गए है 15 मार्च 2023 से ये है वो सर्कुलर RBI का और क्या-क्या बताना पड़ेगा तो यहाँ पर देखिए ये इनको इसमें बहुत डिटेल में मच जाएए तो अगर आप NEFT कर रहे हैं तो ये सब आपको बताना पड़ेगा अब ये भी NEFT भी दो तरह का है एक ट्रांसेक्शन विदाउट LEI और एक है ट्रांसेक्शन विद लिए LEI क्या होता है Legal Entity Identifier ये 20 डिजिट का अलफा न्यूमेरिक कोड होता है अगर 50 करोड रुपे से ज़्यादा की डॉनर का एड्रस डॉनर कौन है क्यों भेज रहा है क्या परपस एरेमिटेंस का कंट्री कौन सी है डॉनर की कौन सी करनसी में भेज रहा है तो ये सब बस गाइडलाइन्स आई है RTGS अगर आप कर रहे हो तो ये सब चाहिए आपको ये सब guidelines है तो इतना detail में मच जाईए बस ये है कि RBI ने ये कहा है कि अब आपको जो जो data है वो काफी सारा देना पड़ेगा अगर आप NEFT, RTGS के थुरूप ऐसा मंगा रहे हैं Indian Intermediary Bank से तो इन banks को RBI को ये सारा data देना पड़ेगा अब हम बात करते हैं Micro ATMs की Micro ATMs क्या होते हैं Micro ATMs आपने देखे होंगे बहुत जगा पे Micro ATMs को Small ATMs भी बोलते हैं क्योंकि छोटे साइज के होते हैं Card Swipe Machine भी बोलते हैं ये Portable होते हैं मतलब एक जगा से दूसरी जगा आप इन ले जा सकते हैं और Handheld होते हैं तो इनसे क्या-क्या Facility होती हैं आप Payment कर सकते हैं Remote location में तो ये बहुत useful हैं आप इनसे आधार enabled Payment System के थूँ पेमेंट कर सकते हैं आप इनसे Money Disversal जो हैं Cardless Money Disversal वो करवा सकते हैं तो ये सब काम इनके होते हैं तो एक Micro ATM या Small ATM की सबसे ची बात ये होती है कि एक तो ये Low Cost होते हैं मतलब एक ये 1800 रुपे से Start हो जाते हैं जो मैंने देखे थे Amazon वगारा पे या कहीं हो मतलब मैंने देखे थे 1500 रुपे में आपको मिल जाता है तो बहुत सस्ते हैं बहुत महेंगी मशिने नहीं आईगे और जो banking correspondent होता है जो person गाओं गाओं में जाता है इनको लेकर उस banking correspondent वो किसी भी bank का क्यों नहों जैसे SBI के भी banking correspondent होते हैं कई बैंकों के banking correspondent होते हैं जो जाते हैं गाओं में लेकिन वो deposit या withdraw कोई भी बैंक का कर सकता है मतब ऐसा नहीं है कि SBI का banking correspondent जा रहा है अगर किसी गाउं में micro ATM को लेकर तो ऐसा नहीं है कि SBI की payment करेगा वो किसी भी bank की payment deposit या withdrawal कर सकता है तो customer की जो identity होती है वो authenticate एक बार हो जाती है और फिर आप इस पे कई तरह की सेवाएं ले सकते हैं तो यह मैं आपको क्यों बता रहा हूं micro ATM क्या होते हैं क्योंकि micro ATM बड़ी तेजी से बढ़ें इंडिया में ठीक है तो कितने micro ATM हैं तो आपको बता देता हूं जब December 2020 खतम हुआ तो भारत में total 3.56,000,000,000 micro ATM थे फिर एक साल बाद यानि December 2021 में यह भढ़के कितने हो गए यह हो गए 5.9,000,000 और अब जो latest data आया है वो क्या है वो है December 2022 जब खतम हुआ अभी 3 महीने भी नहीं हुए जब December 2022 खतम हुआ तो यह हो गए 14.19,000,000 यानि भारत में लगबग 15,000,000,000 15,000,000 से थोड़े कम micro ATM हो गए है हालांकि इनसे जो पैसा transfer होता है पैसा withdraw या पैसा transfer वगारा वो उसमें बहुत ज़दा change नहीं आया कुछ बहुत ज़दा change उसमें नहीं आया तो इससे यह पता चलता है कि number of transaction तो भढ़ रहे है number of micro ATM भी भढ़ रहे है लेकिन amount कम हो रहा है जो पहले लोग इनसे amount भेजा करते थे या withdraw किया करते थे पैसा वो सब जो amount है वो कम हो रहा है उसमें बहुत ज़दा increase देखने को नहीं मिला जैसे अगर मैं cash withdraw की बात करू न तो जब हमारे पास सिरफ साड़े तीन लाक micro ATM थे तो total कितना cash withdraw हुआ था उस साल में calendar year में वो था 19.67 lakh करोर जब ये लिखा न cash withdraw slowdown तो cash withdraw वगारा क्योंकि अब UPI वगारा आ गया तो इतना कोई cash वगारा withdraw करो फिर भेजो फिर दो किसी को उतना जरूत नहीं UPI नहीं सब टेक ओवर कर लिया तो गाओं गाओं में अब UPI पहुच रहा है स्मार्टफोन भढ़ रहे हैं अभी तो 40% इंडिया के पास भी स्मार्टफोन नहीं है एक बार सोचिए सब के पास स्मार्टफोन आ गए हाथ में तो हर वेक्ति यही करेगा फिर UPI बगार ही करेगा तो UPI तो बढ़े गई अब जब हमारे पास 5.9 लाक थे तो जो टोटल जो कैश विड्रो हुआ था वो था 25.2 लाक करोर अब हमारे पास ये 6 लाक से बढ़के 14 लाक पहुच गे एक साल में ठीक है लेकिन जो कैश विड्रो हुआ वो 25.2 लाक करोर से 25.5 लाक करोर ही हुआ तो number of जो transaction है वो तो बहुत बढ़ गए value of transaction लेकिन जो है वो कम हो गई है तो ये वस आया है एक data RBI की तरफ से कि micro ATM हमारे पास कितने है अचा जो micro ATM है सबसे ज़्यादा कौन सी company के है ये पूछ ले तो आपसे तो भारत में अगर मैं बात करूँ 14.19 लाक micro ATM जो है इन में से सबसे ज़्यादा यानि एक चोथाई 3.55 लाक ये है फिनो पेमेंट बैंक के फिनो पेमेंट बैंक तो अगर कोई पूछे कि पेमेंट बैंक की इंपोर्टन्स क्या है पेमेंट बैंक जो है लोन दे नहीं सकता क्रेडिट कार्ड दे नहीं सकता बहुत सारे restrictions होते हैं पेमेंट बैंक के उपर तो आप बताए कि देखि micro ATM तो जो है पेमेंट बैंक के बहुत सारे इसी तरह से दूसरे नंबर पे सबसे ज़्यादा जो micro ATM है वो है SBM बैंक के इनके हैं 3.3 लैक और तीसरे नंबर पे फिर से एक पेमेंट बैंक है NSDL पेमेंट बैंक इनके हैं 2.25 लैक डिवाइसे Is that clear? चली आगे बढ़ते हैं इन में से कौन से संगठन ने एक योजना शुरू करी है निधी आपके निकट दूइती है 2015 में जो भविश्य निधी अदालत है पहले इसको क्या बोलते थे भविश्य निधी अदालत और 2015 में इसका नाम बदल के कर दिया था निधी आपके निकट ये भारत के सभी जिलों में EPFO करवाता है हर महिने की 27 तारिक को इसमें लोगों की शिकायतों का निवारन होता है तो ये grievances redressal platform है और यहाँ पे information exchange भी होता है यानि ये एक ऐसे platform की तरह काम करता है निधी आपके निकट जिसमें district level पे information exchange होता है state और central government department district में अपनी बात पहुचा सकते हैं help desk वगारा भी होते हैं इसमें और mainly तो grievances redressal इसमें होता है तो EPFO और EPFO ministry of labor के under काम करता है ministry of labor जिसे बोलते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं और ये हर महीने की 27 तारिक को organize होगा जनवरी 2023 से निधी आपके निकट XR startup program ये अभी अभी news में था ये collaboration है MEETI startup hub का यानि ministry of electronics and IT startup hub जो startups की help करते हैं technological based startups की किसके साथ collaborate करके तो इन्होंने collaborate करा है META के साथ Facebook की जो parent company है उसका नाम है META तो अभी इन्होंने 120 startups की list एक जारी करी है जिनको ये help करेंगे इस XR startup program के तहत और इसमें किस तरह से help करते हैं वो basically जो भी startup select होता है तो research and development में उनकी help की जाती है उनके product and services improve करने के लिए help की जाती है और 20 lakh रुपे का grant में उन्हें दिया जाता है 20 lakh रुपीज का grant दिया जाता है Is that clear? तो ये startup वो है जो अलग-अलग चीजों के होते हैं जैसे innovation के होते हैं इसमें women जो होती हैं उन्हें भी वो दिया जाता है और अभी के लिए 120 में से 40 जो early stage start-up है 40 early stage start-up है जो अलग-अलग फिल्ड में जैसे education, healthcare, learning and skill agri-tech वगारा उनको 20 lakh रुपे का grant दिया जाएगा इन में से कौन सी company है जिसने announce करा है कि वो open AI में 10 billion dollar का investment करेगी तो ये करेगी Microsoft और open AI जो है न इन्होंने यह बनाया है chat GPT तो आप ये कह सकते हैं कि एक तरह से जो Microsoft है उसने chat GPT को acquire कर लिया है is that clear? chat GPT को acquire किया है और अगर आप से पूचें कि chat GPT में GPT की full form क्या है तो वो है chat generative pre-trained transformer generative pre-trained transformer जो सरकार है भारत सरकार उन्होंने Competition Commission of India का जो acting chairperson है उसका tenure बढ़ा दिया है इनका नाम क्या है तो इनका नाम है Dr. Sangeeta Verma और Competition Commission of India जो है ये fail trade इनका जो main वो है वो है fail trade एक competition act आया था भारत में 2002 उसके तहत ये बना था लेकिन फाइनली बनते-बनते 2009 हो गया था Is that clear? तो Competition Act 2002 और Competition Act से पहले जो act थी उसको बोलते थे Monopolies and Restrictive Trade Practices Act यानि MRTP Act ये आया था 1969 में इसको repeal करके बना था Competition Act 2002 तो उसी के तहत बना था Competition Commission of India अटल Innovation Mission जो है निति आयोग का अटल Innovation Mission जो है निति आयोग का और Central Board of Secondary Education अटल Innovation Mission of the Niti आयोग Central Board of Secondary Education और कौन सी कंपनी है जिन्नोंने Collaborate करा है to launch AIoT integration in school curriculum यानि ये artificial intelligence और जो internet of things है यानि AIoT उनको मिलाके लिखा है AI plus IoT मतलब artificial intelligence internet of things उनको school curriculum में include करेंगे तो ये है Intel Intel India ये courses वगारा भी launch करेंगे और बच्चों को काफी अच्छा exposure मिल पाए AIoT में तो पहले ही ये उसको include करेंगे school curriculum में इन में से कौन सा country है जिसने जो stock market में settlement cycle है वो T plus 1 कर दिया है T plus 1 और ये लागू हो गया 27 जनवरी 2023 से तो चाइना के बाद भारत ने करा है तो आंसर है इंडिया इंडिया चाइना में भी पूरा T plus 1 हर जगा नहीं है लेकिन कुछ जगा T plus 1 है कुछ जगा T plus 2 है और इसका क्या मतलब है इसका मतलब ये है अगर किसी customer ने माल लो 12 डे को share खरीदे हैं तो उसके account में 24 गंटे यानि Thursday तक उसके DMAT account में आ जाएंगे और जिससे share खरीदे हैं उसको payment जो है वो भी 24 गंटे में मिल जाएगी यानि Thursday तक मिल जाएगी तो ये है T plus 1 तो T plus 1 अभी इंडिया major economies में पूरी तरह से लागू करने वाला तो पहला ही है क्योंकि चाइना में partial है T plus 1 कुछ चीजों में है कुछ चीजों में नहीं है तो T plus 1 settlement cycle इंडिया ने start कर दिया है इन में से कौन सी कंपनी है जिसने partner करा है Common Service Center Academy के साथ ये Cyber संगेनी प्रोग्राम चलाती है उसके तहट 10,000 वोमेन को Cyber Security में ट्रेनिंग देगी तो ये कंपनी है OPPO India Cyber संगेनी प्रोग्राम चलाया है 10,000 वोमेन को Cyber Security में ये ट्रेनिंग देगी और Common Service Center जो है ये Ministry of Electronics and IT के अंडर आते हैं सामुदाइक सेवा केंदर बेसिकली ये 45 दिन का कोर्स चलाएंगे महिलाओं के लिए और इन्हें Certificate भी फिर मिलेगा एक बार कोर्स पूरा हो गया तो उन्हें Cyber संगेनी का Certificate भी मिलेगा Certificate इन्हें NIELIT की तरफ से मिलेगा NIELIT यानि की National Institute of Electronics and Information Technology अटल पेंशन योजना इसके 10 million enrollment होए पहली बार एक साल में तो इसको 1 करोड 25 लाग लोगों ने सब्सक्राइब करा आपको बताना है यह सिर्फ एक साल में पहली बार इतने लोगों ने अटल पेंशन योजना को सब्सक्राइब करा है अटल पेंशन योजना कौन सा डिपार्टमेंट चलाता है तो पेंशन से ही समझ जाईए PFRDA Pension Fund Regulatory and Development Authority of India PFRDA जो है वो इसे चलाता है और आपके उम्र 18 से 40 साल के बीच में होनी चाहिए अगर आप इसमें enrollment करना चाहते हैं और इसमें आपको 1,000 रुपे से लेके 1,000, 2,000, 3,000, 4,000 और 5,000 यह 5 options हैं आपके पास यानि minimum pension आपको मिलेगी 1,000 रुपे जब आपके उम्र 60 साल हो जाएगी retirement पे आपको जो pension मिलेगी 1,000 रुपे पर मंद और अगर आप premium ज़ादा भरेंगे तो आपको 5,000 रुपे पर मंद भी मिल सकती है तो इसमें यह भी data आया है Attal Pension योजना में कि यह 2015 में launch हुई थी ज़ादातर जो subscriber है 82% subscriber वो 1,000 रुपे pension वाले है और सिर्फ 11% ऐसे है जो 5,000 रुपे पर मंद वाले है अगर मैं age wise बात करूँ तो 21 से 25 साल के जो बच्चे है जो युवा है वो सबसे ज़ादा है 28% जिनोंने Attal Pension योजना के लिए subscribe किया है तो 9 मई 2015 को ये प्रधान मंतरी मोदी ने launch की थी और इसे PFRDA NPS के तुरू चलाता है 18 से 40 के बीच में आपकी उमर होनी चाहिए और इसमें बदलाव ये किया गया था कि अगर आप भारत में income tax भरते हैं तो फिर आप Attal Pension योजना के लिए eligible नहीं है और इसमें आपको पूरी lifetime जो है वो pension मिलती है Tata Trust का नया CEO कौन बना है तो अभी अभी जो है Tata Trust की जो CEO बने है उनका नाम है सिधार्थ शर्मा सिधार्थ शर्मा एक अप्रेल से बने है नहावा शेवा जवालना नहरू पोर्ट को बोलते हैं नहरू पोर्ट महराष्टा में है नाभी मुंबई में और ये जो पोर्ट है बहुत important है काफी traffic यहाँ पे cargo traffic बहुत ज़्यादा है यहाँ पे तो इसको upgrade किया जाएगा ये loan किसे मिलाए ये मिलाए Asian Development Bank से गुजरात कौपरेटिव Milk Marketing Federation जो अमूल ब्रेंड के तहत dairy products वगारा को market करती है तो गुजरात कौपरेटिव Milk Marketing Federation ने अपना अभी अभी चेर्मेन किसे बनाया है तो इसके जो चेर्मेन बने है अभी अभी उनका नाम है Mr. Samal भाई पतेल Samal भाई पतेल और जो वलम जी भाई पतेल है वलम भाई हमबल ये Vice President बने है Global 500 रिपोर्ट आई ये Brand Finance की आपको बताना है भारत में सबसे strongest ब्रेंड कौन सा है तो ये इस रिपोर्ट के हिसाब से Brand Finance की रिपोर्ट के हिसाब से ये रिपोर्ट Brand Finance ने दी है तो Reliance Jio strongest brand है इंडिया में यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ और पूरे दुनिया में strongest brand है Google और Jio दुनिया के टॉप 10 brand में आ गया है तो 9th नंबर पे ये दुनिया का सबसे strongest brand है Brand Finance का Headquarter लंडन में है Brand Guardianship Index के हिसाब से किसने टॉप किया मतलब Brand Guardianship Index आया है तो इसको किसने टॉप किया इसको टॉप किया Jenson Hwang ने यह NVIDIA Company जो की Gaming के Graphic Card बनाती है तो Jenson Hwang is the answer Jenson Hwang पूरे दुनिया में सबसे ज़्यादा एक powerful brand है brand के guardian है और आप देख सकते हैं मुकेश हमानी नंबर 2 पे है सत्यने डेला जो है वो नंबर 3 पे है अभी अभी एक report आईए India at 100 यानि जब भारत की अजादी को 100 साल हो जाएंगे यानि 2047 तो तब तक हम 26 trillion dollar economy बन सकते हैं तो यह जो report है यह किसने दी है यह report Ernst & Young ने दी है तो आंसर है Ernst & Young Ernst & Young नाम की जो company है consulting company है यह इसने यह report दी है और यह report World Economic Forum की जो meeting हुई थी Davos में वहाँ पे release हुई थी और इन्होंने यह भी कहा कि इस साल तक भारत की per capita income 15,000 dollar तक हो सकती है और अगर इतनी हो गई तो फिर हम एक developed country माने जाएंगे प्रेल से लेके December तक जो यह 9 महीने का period था इसमें भारत का चोथे नंबर पे सबसे बड़ा trading partner जो है वो कौन रहा भारत का सबसे बड़ा trading partner इन 9 महीनों में रहा रश्या क्योंकि सबसे ज़्यादा fertilizer हमने बाय किया रश्या से और जो discounted crude oil है वो भी हमने बाय किया तो generally हमारा America number 1 रहता है China number 2 और UA number 3 generally यही ranking रहती है चोथे नंबर पे जो सबसे आदा हमने व्यापार किया वो रश्या के साथ किया शुरू के 9 महीनों में अप्रियल से दिसम्बर अभी अभी global economic prospect जो world bank की main report है वो release हुई इसके हिसाब से south Asia में सबसे weakest economy इस समय किसकी है south Asia में सबसे weakest economy जो है वो है पाकिस्तान की पाकिस्तान एक almost bankrupt country है और पाकिस्तान का जो projection economic growth का वो भी सिर्फ 2% का है current financial year में तो अगर आप भारत के जो countries देखेंगे आस-पास के उसमें अफगानिस्तान bankrupt है पाकिस्तान bankrupt है शिरलंका bankrupt है बस एक बांगलदेश ठोड़ ठीक कर रहा है बाकि नेपाल जो है वहाँ भी unstability काफी जादा है तो answer है पाकिस्तान अभी अभी किसने report release करी है state finances study of budgets of 2023 financial year ये report RBI ने release करी है इसमें आपको detail में नहीं जाना है लेकिन इसमें बस basically यही बताया है कि जो states हैं उनका GDP बगारा कैसा रहेगा fiscal deficit कैसा रहेगा तो अगर मैं financial year 23 की बात करूँ जो खतम होने वाला है 31 March को उसमें जो fiscal deficit है हमारे states का वो होगा 3.4% of the GDP ये project कर रहा है RBI ने इस report में 3.4% of the GDP और this is due to broad based economic recovery और revenue collection जो है वो भी भढ़ रहे है states के GST collection भी भढ़ रहे है तो ये आपको पता होना चाहिए अगर आप से पूछें कि जो हमारे states है इंडिया के उनका उधार कितना रहेगा तो वो रहेगा 29.5% of the GDP तो जो gross fiscal deficit है वो रहेगा 3.4% of the GDP और जो debt रहेगा वो रहेगा 29.5% of the GDP और ये जो fiscal responsibility and budgetary management यानि FRBM committee के हिसाब से ये 20% से ज़ादा नहीं होना चाहिए लेकिन ये ज़ादा है 20% recommended है जो debt है 20% of the GDP से ज़ादा नहीं होना चाहिए तो gross fiscal deficit की अगर मैं बात करूँ तो that will be 3.4% of the GDP और अगर मैं हमारे जितने भी state है इंडिया में उनमें debt की बात करूँ तो 29.5% of the GDP for financial year 23 आगे बढ़ते हैं Recently released brand finance की global 500 report के हिसाब से सबसे valued brand कौन सा है तो सबसे ज़ादा जो valued brand है इस report के हिसाब से global 500 वो है Amazon तो answer है Amazon और Amazon की जो value है दुबारा से भढ रही है और last year इसकी value जो है काफी ज़ादा वो हो गई थी घट गई थी लेकिन Amazon is back now at number one Amazon की जो वर्त है वो है 299.3 billion dollar और Apple is at number two 297.5 billion dollar यह सबसे valuable brands है आप आप देख सकते हैं अभी अभी IT Services 25 report release करिये brand finance ने इसके हिसाब से सबसे strong भारत में IT Services brand कौन सा है सबसे strong जो IT Services brand है वो है Accenture Accenture number one पे था और TCS जो है वो number two पे रहा OECD का Chief Economist कौन बना है OECD Paris में headquartered एक organization है Organization for Economic Corporation and Development इसकी जो Chief Economist बनी है वो है Claire Lombard Delhi और यह Britain से है She is from Britain OECD कब बना था? 1961 में बना था और इंडिया इसका member तो नहीं है OECD का लेकिन एक key economic partner है Warehousing Development Regulatory Authority जो है भारत की उसने MOU sign करा है कौन से bank के साथ यह produce marketing loan के बारे में awareness बताएगा जो E-N-W-R होता है उनके बारे में awareness फिलाएगा इसका क्या मतलब होता है अब? Basically क्या होता है? अगर मानलो कोई किसान है उसने किसी warehouse में कोई समान रखा हुआ है मानलीजी एक किसान है उसने गेहू रखा हुआ है एक warehouse में और यह जो warehouse है इसमें उसने 20 लाग का गेहू रखा हुआ है किसान ने तो इस 20 लाग रुपे के गेहू के बदले उसे warehouse वाले एक receipt दे देंगे जिसको बोलते हैं negotiable warehouse receipt अगर वो electronic receipt है digital तो उसको बोलेंगे E-N-W-R यानि electronic negotiable warehouse receipt और इस receipt के बदले इस receipt के एवज में वो bank से जाके loan ले सकता है ठीक है तो वो produce marketing loan ले सकता है against the electronic negotiable warehouse receipt यह जो 20 लाग की जो receipt है इसकी उसको एक तरह से collateral हो जाएगा वो और produce marketing loan जो है इससे rural liquidity improve होती है farmer की income भी भड़ती है क्योंकि farmer को एकदम से पैसा चाहिए होता है marketing करने के लिए अपने products की या उनको sell करने के लिए तो वो warehouse receipt के against ले सकता है E-N-W-R को collateral रखवा के वो ले सकता है pledge कर सकता है उस receipt को तो इसके बारे में awareness कौन फिलाएगा इसके बारे में awareness फिलाएगा State Bank of India State Bank of India के साथ partnership करी है Warehousing Development Regulatory Authority ने और Warehousing Regulatory Development Authority 2010 में बनी थी 2010 में बनी थी यह जो negotiable warehouse receipt का concept है 2011 में launch किया था Ministry of Consumer Affair Food and Public Distribution ने Is that clear? और electronic यह जो negotiable warehousing receipt है यह कब launch हुई थी? 2017 इनमें से कौन सा bank है जिसे approval मिल गया है यह भारत Bill Payment Operating Unit खोल सकता है और भारत Bill Payment Operating Unit खोलने के लिए 25 करोड रुपे का आपको पैसा चाहिए RBI की guidelines के हिसाब से भारत Bill Payment Operating Unit जो है इसमें Bill Payment आप किसी भी तरह की कर सकते हैं Electricity, Phone, DTH, Water, Gas Lone Repayment, EMI भर सकते हैं Fast Act Recharge करवा सकते हैं Credit Card का Bill भर सकते हैं तो यह सबाब कर सकते हैं और Payment and Settlement System Act जो 2007 में आया था उसके तहत आपको approval मिलता है RBI की तरफ से तो यह मिला है अभी अभी Paytm Payment Bank को Paytm Payment Bank World Economic Forum ने इनमें से कौन से शहर को चुना है Center for the Fourth Industrial Revolution Setup करने के लिए C4IR यह Healthcare और Life Science पे Focus करेंगे मिली यह Announcement इन्होंने World Economic Forum Devos में की थी तो याद रखिए World Economic Forum का जो Fourth Industrial Revolution Center बनेगा वो हैदराबाद में बनेगा भारत में तो आंसर है है हैदराबाद यह एक Autonomous Non-For-Profit Organization होगा जो Healthcare और Life Sciences पे Focus करेगा आगे बढ़ते हैं इनमें से दुनिया का जो Largest Derivative Exchange है वो कौन सा बन गया In Terms of the Number of Contracts Traded तो यह है National Stock Exchange National Stock Exchange of India जो है यह सबसे बड़ा हमारा Derivatives Exchange है In Terms of the Number of Contracts Traded यह report the Futures Industry Association ने यह चोथी बार लगातार सबसे ज़्यादा ट्रेडिंग यहीं पर होती है National Stock Exchange पे और of course यह मुंबई में है NSE कब बना था 1992 में बना था यह भारत का पहला DMAT Electronic Exchange था सबसे पुराना तो Bombay Stock Exchange है लेकिन DMAT जो आया था Electronic Exchange वो इसी पे सबसे पहले आया था 1992 में इन में से Top Procuring Ministry कौन सा रहा Government E Marketplace पे सबसे ज़्यादा Shopping किसने की MSME Seller से 2022 में अगर मैं Ministry की बात करूँ तो वो रहा Defense Ministry तो Answer है Ministry of Defense Ministry of Defense अगर Ministry of Defense की बात करें तो इन्होंने 15,047 करोड रुपे की Shopping की Government E Marketplace Portal पे तो Ministry of Defense जो है वो इसमें नंबर बन रहा अगर मैं States की बात करूँ तो UP नंबर बन रहा UP ने 9,642 करोड रुपे की Shopping की Government E Marketplace Portal पे Government E Marketplace Portal Ministry of Commerce के अंडर आता है और ये 2016 में Launch किया गया था इन में से कौन सा Bank है जिसने 99 करोड रुपे Raise करे है LIC से Tier 2 bond Issue करके तो Tier 1 bond भी होते है Tier 2 bond भी होते है Tier 1 bond जो होते है वो Tier 1 capital प्वारा Tier 2 जो bond होते है इनकी maturity 10 साल है और minimum जो maturity होती है इनकी ने तो आंसर है SBM Bank India इन में से कौन से कंट्री ने एक domestic card scheme launch करी है जिसका नाम है AFRIGO AFRIGO को जो Nigeria का Central Bank के उसने launch किया है तो आंसर है Nigeria, Nigeria ने अपने Naira के जो note है वो demonetize भी किये थे 1500 और 200 रुपे के, रुपे मतलब Naira के, और AFRIGO card scheme क्या है, basically Africa को वो एक Nigeria जो है अपने आपको एक Africa का सबसे बड़ा cashless society बनाना चाहता है तो इन्होंने in fact Africa का पहला digital currency E-Naira भी launch किया था October 2021 में तो ये card इन्होंने launch किया है AFRIGO विकरम credit card किसने launch किया है विकरम credit card Indian defense paramilitary और police के जो लोग है उनके लिए launch करा है Bank of Baroda Financial Solutions Limited ने तो answer है option है इसमें कई तरह के benefit उन्हें दिये जाएंगे ये Republic Day से पहले launch किया था और already जो Bank of Baroda Financial Solutions Limited है यानि BFSL उनके कई card आते हैं जैसे योद्धा card आता है हमारी Indian Army के लिए Varuna card आता है हमारी Navy के लिए रक्षामे नाम का जो card है वो आता है Indian Coast Guard के लिए और The Sentinel नाम का जो card है वो इनका आता है हमारी Assam Rifles के लिए तो Vikram Credit Card में Defense Paramilitary और Police Personnel जो है वो होंगे Lifetime Free Credit Card है कोई Charges नहीं लगेंगे इसमें इसमें Accidental Death Cover मिलेगा 20 लाग का Fuel Waiver मिलेगा 1% Fuel Surcharge Waiver EMI Offer होंगे Attractive तो यह सब चीज़ें मिलेंगी National Asset Construction Reconstruction Company Limited NARCL आपने Bad Bank सुना है उसमें दो चीज़ें होती है NARCL और IDRCL तो NARCL जो है Asset Reconstruction Company इसने अपना पहला stressed asset कौन सा acquire किया है तो इन्होंने acquire किया है JP Infratech तो आंसर है JP Infratech और यह RBI ने National Company Law Tribunal को जो है रेफर किया था 2017 में और इसका काफी Exposure है तो यह basically क्या करेंगे stressed asset इससे buy कर लेंगे NARCL और फिर उसकी recovery करेगा IDRCL Is that clear? So that is what they want to do और सरकारी है Asset Reconstruction Company है तो काफी भरोसे मन भी है यह compared to other Asset Reconstruction Companies which are private and it is backed by the government of India तो stressed asset को खरीद लेंगे यह JP Infratech Company के और फिर इनको recovery की कोशिश करेंगे अभी अभी कौन से bank ने एक credit card offering platform launch किया है जिसका नाम है swipe up यह AU Small Finance Bank ने करा है AU Small Finance Bank यह credit card platform है और credit card users के लिए mobile number portability की तरह काम करेगा इसमें आप अपना जो card है वो upgrade वगारा भी करा सकते हैं बहुत सारे benefit, cashback वगारा भी आपको यहाँ पे मिलेंगे Agriculture Infrastructure Fund वो 30,000 करोड रुपय मोबिलाइज कर चुका है ठीक है? तो आपको यह बताना है कि इस scheme में Financial Year 2025 तक कितना पैसा total मोबिलाइज होगा? इसमें एक लाग करोड रुपया सरकार डिस्बस करेगी by the end of the financial year 2026 तो answer है एक लाग करोड और इसमें basically जो medium या long term loan दिया जाता है किसानों को cold storage अगर उनने बनाना है, warehouse बनाना है इन सब चीजों के लिए loan मिलता है तो ये ध्यान रखना है इसको बोलते है agriculture infrastructure fund इन में से कौन सा बैंक है जिसने पांच करोड रुपया डोनेट करा है किदारनात को किदारनात उत्थान charitable trust को तो ये HDFC bank है तो answer है HDFC bank और HDFC bank जो जोशी मट में लोग affect हुए हैं के लिए भी काम कर रहा है किदारनात charitable trust 13 दिसंबर 2017 को ये बना था ये अभी अभी एक article आया है इसके हिसाब से सबस्यादा startups भारत में कहां पे हैं तो 40% जो startup हैं वो बैंगलोर में थे तो answer है बैंगलोर ठीक है दूसरे नमबर पे गुरुगराम है जहाँ पे 16% startup है और मुंबई जहाँ पे 15% startups है टोटल अगर मैं बात करूँ 12 जनवरी इस साल का जो 12 जनवरी 2023 तक भारत में टोटल startups थे 87,988 बारत ने 1.99 बिलियन डॉलर का remittance किया नवंबर 2022 में सिर्फ एक महिने में अंडर दा liberalized remittance scheme आपको बताना है liberalized remittance scheme में कितना पैसा आप freely remitt कर सकते हैं cross border तो इसकी जो limit है वो है 2.5 lakh डॉलर per financial year में जो है आप ये permissible है तो all the resident individuals of India including minor ये उनको अलाओ किया गया है कि वो 2.5 lakh डॉलर ये outward remittance की बात हो रही है मतलब जो इंडिया से बाहर जाता है पैसा तो ये एक वैक्ति 2.5 lakh डॉलर तक भेज सकता है उसके उपर भेजेगा तो फिर सरकार की permission वगरा वो सब चीजे चाहिएंगी इसको बोलते हैं liberalized remittance scheme जब ये scheme in effect स्टार्ट हुई थी तो 25,000 डॉलर था लेकिन बाद में फिर बढ़ा दी अमाउंट और फिर अब 2.5 lakh डॉलर है अभी अभी कौन सी कंपनी ने एक insurance plan बनाया है जीवन आजाद जीवन आजाद एक guaranteed return life insurance plan है तो ये LIC ने शुरू करा है तो answer है Life Insurance Corporation ये saving life insurance plan है यानि endowment plan है इसमें protection भी मिलेगा आपको और saving भी मिलेगी यानि death benefit भी मिलेगा और maturity benefit भी मिलेगा Is that clear? तो इसमें जो minimum sum assured होगा वो होगा 2,00,00 और maximum जो sum assured होगा वो होगा 5,00,00 तो ये ध्यान रखिए minimum जो age है entry पे वो होनी चाहिए तीन महीने यानि 90 दिन और maximum age जो है entry पे वो होनी चाहिए 50 साल इन में से कौन सा bank है जिसे inclusive finance India award मिला है क्योंकि इनोंने financial inclusion और inclusive growth को support किया है तो ये है ESAF small finance bank ESAF small finance bank इसे मिला है ये award इसके managing director CEO है K. Paul Thomas इस bank का headquarter त्रिसुर केरला में है 2017 में बना था ये bank इन में से पहला सरकारी bank कौन सा है जिसने fixed deposits जो credit card है fixed deposits के against देना स्टार्ट किया है digitally यानि अगर आपने bank में FD कराई हुई है तो आपको credit card मिल जाएगा और तो ये आपको issue करेगा credit card against the fixed deposit ये है PNB तो आंसर है पंजाब national bank और इसमें जितना पैसा आपने FD में डाला है उसकी 80% credit limit आपको मिलेगी 80% credit limit girls for tech STEM education program STEM मतलब science, technology, engineering और math ये कौन सी कंपनी ने भारत में लॉंच किया है ये master card ने इंडिया में लॉंच किया है तो आंसर है master card ये इनका program पहले से चल रहा है इसमें वो लड़कियां जिनकी उम्राट से 14 साल के बीच में है जो सरकारी स्कूलों में पढ़ रही है तो अभी तो दिल्ली में लॉंच हुआ है ये और उनको STEM में training दे जाएगी इस आट क्लियर तो ये master card चला रहा है इसको इनमें से best small bank award किसे मिला ये best bank survey हुआ business today KPMG ने करवाया था तो ये best small जो bank है वो है Tamil Nad mercantile bank Tamil Nad mercantile bank is that clear Reserve Bank of India ने कहा है कि according to the recent direction by RBI any person looking to acquire more than how much persons taking a bank will need prior approval from the RBI कोई भी person अगर किसी bank में 5% से ज़्यादा अगर खरीता है तो फिर उसे RBI का approval चाहिए होगा any person who wants to acquire more than 5% ठीक है तो उसको RBI से permission लेनी पड़ेगी ये latest guideline आई है Reserve Bank of India की VTB bank कौन से country का है इसने direct payment in rupees start कर दिया है तो VTB bank रशिया का दूसरा सबसे बड़ा bank है तो answer है रशिया और rupees वगारा में जो payment इसने start करी है क्योंकि इंडिया बहुत सारी payment अपने rupees में कर रहा है भी because of the American sanctions इन में से कौन सी company है जिसने partner करा है Doors NGO के साथ ये हिमाचल प्रदेश पुलिस को support कर रहे है for enhancing road safety ये है general insurance company SBI SBI general insurance company ये इनका CSR activity है यानि corporate social responsibility South Indian Bank ने Steel Authority of India के साथ agreement करा है ये जो Steel Authority of India के dealer है उनको financial assistance प्रोवाइड करेगा भारत के जो export है वो थोड़े कम हुए अगर आप देखें December के महीने में जो हमारे export थे they were 34.48 billion dollar और अगर आप हमारे जो April से December में अगर export देखें तो वो 9% भड़े हैं they were around 332.76 billion dollar हमारे import थे 9 महीने में around 551.7 billion dollar Wholesale price based inflation WPI inflation हमारे December में कितना था तो जो WPI inflation था हमारा वो था 4.95% which is within the control limit it was less than 6% इन में से पहला payment gateway कौन सा है जो CBDC या digital rupee transaction ओफर कर रहा है online merchants को e-commerce में तो ये है CC Avenue CC Avenue ठीक है? CC Avenue payment aggregator भी है और payment gateway भी है देखिए payment aggregator जो होता है वो payment gateway की तरह काम कर सकता है लेकिन payment gateway जो होता है वो payment aggregator की तरह काम नहीं कर सकता अगर आप confused हों कि CC Avenue तो payment aggregator है तो payment gateway क्यों लिखा है तो payment aggregator जो होते हैं उनके पास तो सभी कुछ है ना तो वो तो payment gateway की तरह काम कर सकते हैं तो CC Avenue जो है उसने CBDC online transaction को enable कर दिया है और basically आप जानते हैं जो retail वाला CBDC है वो 1 December को launch हुआ था 1 December 2022 और पहले phase में Mumbai, New Delhi, Bangalore और Bhuvneswar में launch किया जाएगा और total 8 bank engine अलाओ किया था पहले phase में SBI, ICICI, Yes Bank और IDFC Bank और दूसरे phase में Bank of Broda, UBI, HDFC और Kotak Mahindra तो CC Avenue जो है Infibeam Avenues का flagship payment brand है और इसको payment aggregator का license भी जो है RBI से मिला हुआ है Reliance जो retail है यहाँ पर यह ध्यान रखना है कि यह पहला retailer है जिसने digital rupee को accept करना start किया है for sales इनोंने इनका जो Mumbai में fresh pick store है वहाँ पर यह start किया है तो दोनों में क्या difference है पहला जो payment gateway है उसने CBDC start किया तो answer हो जाएगा CC Avenue और पहली retail company कोन सी है तो Reliance Retail Canera Bank जो है उन्होंने अपना 40% जो stake है Commercial Indo Bank LLC Moscow Russia वो किसको बेच दिया है तो Canera Bank जो है उसने अपना 40% stake Commercial Indo Bank LLC Moscow Russia वो State Bank of India को sell कर दिया है तो answer है State Bank of India यह जो CIBL company है यह joint venture था रशिया में between SBI, SBI में 40% SBI का 60% हिसा था पहले और Canera Bank का 40 था तो इन्होंने अप 40 जो अपना पूरा इसको बेच दिया है तो अभी यह पूरा 100% owned by the State Bank of India हो गया है Bombay High Court ने declare करा है RBI order to write off 8300 crore 81 bonds of which of the following bank as invalid Bombay High Court ने कहा है कि जो RBI है उसने 8300 crore रुपीज के जो 81 bond है जो कौन से bank के जो write off किये थे वो invalid है तो यह yes bank के हैं तो answer है yes bank और yes bank ने जो 81 bond issue किये थे उनको write off किया था बाद में 8300 crore के वर्थ तो RBI का order था उनको write off करने का तो वो Bombay High Court ने अब invalid declare कर दिया है 81 bond unsecured bond होते हैं और इनको write off कर दिया जाता है या इनको equity में convert दिया जाता है अगर convert कर दिया जाता है अगर bank को किसी तरह की financial difficulty आती है right banks 81 bond क्यों issue करते हैं जिससे वो basal 3 norms में compliant हो सके उनकी जो minimum capital requirement है वो पूरी हो सके इन में से कौन सा organization है जिसने information database launch करा है municipal bond को लेकर municipal bond को लेकर SEBI ने launch करा है एक information database क्योंकि लोगों को पता होना चीए कि क्या वो municipal bond में invest करें या ना करें that is why उन्होंने launch किया है लोगों को educate करने के लिए federal bank literary award अभी अभी किसे मिला है federal bank literary award तो ये award जो है K-Venu को दिया गया है K-Venu ये एक literary award है मतलब साहित्ते के लिए दिया जाता है federal bank की तरफ से और reserve bank of India ने ये कहा है sovereign green bond जो है उनमें FDI allowed है foreign investment allowed है और उसपे कोई restriction नहीं है जो भी ये आएगी ये FAR route से आएगी यानि fully accessible route fully accessible route में जो NRIZ वगरा होते हैं या जो भारत के बहार लोग रह रहे हैं जिनके पास OIC card है overseas citizen of India OCI card वगरा है तो उनको ये open होता है ठीक है कि वो central government securities में invest कर सकते हैं बिना किस restriction के तो sovereign green bond में भी जो हैं वो fully accessible route के थुरू NRIZ invest कर सकते हैं और sovereign green bond आप जानते हैं 16,000 करोड रुपे के RBI auction करेगा 8,000 करोड इच दो बार तो total 16,000 करोड के sovereign green bond green bond में जो पैसा आएगा उसको फिर green प्रोजेक्ट में ही RBI deploy करेगा Study IQ Bank and SSC शुरुआत से सभलता तक